हेलो दोस्तों, राधे कृष्णा, जय माता दी। कैसे हो आप? आशा करती हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। मैं आपकी अपनी दोस्त Neha Tiwari PS marble moorti art से आपका हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गणेश भगवान जी की प्रतिमा जो कि डेढ़ फीट के साइज़ में बनाया गया है। आप देख सकते हैं कितना सुंदर अट्रैक्टिव मूर्ति ये बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो पर लास्ट तक ज़रूर बने रहिए और यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। तो आप देख सकते हैं गणेश भगवान जी की प्रतिमा बहुत ही सुंदर बनाई गई है। ऊपर मुकुट पर भी बहुत ही अच्छी मतलब बारीकी तरीके से कारीगरी की गई है, घड़ाई के साथ इनको तैयार किया गया है। मार्बल की आप ओरिजिनलिटी देख सकते हैं, कितना सुपर मार्बल है। बैठे हुए हैं, सिंहासन लगाए हैं, एक हाथ में लड्डू है, एक हाथ से आशीर्वाद देते हुए हैं। आप महाराज जी की कपड़ों को भी देख सकते हैं, कितने सुंदर डिजाइनिंग से कपड़ों को तैयार किया गया है। हमारे पेंटर द्वारा बगल में मूषक राज भी दिखाए गए हैं, पीछे सिंहासन भी दिखाया गया है, दोनों हाथों में फ्लावर लिए हुए हैं। आप इनके फेस कट फीचर्स देखिए, माथे पर तिलक लगाए हुए हैं, फीचर्स कितने सुंदर बनाए गए हैं, बड़े बड़े लंबे लंबे कान हैं और जिस पर मतलब डबल शेड कार्य किया गया है। कान पर आप देख सकते हैं लाइनिंग वगैरह जैसी मतलब महाराज जी की प्रतिमा होती है सेम ऐसे ही बनाई गई है। येलो कलर का दुपट्टा है, गोल्डन कलर का वर्क किया गया है। फ्रेंड्स, इसमें बहुत ही सुंदर नक्काशीदार काम इसमें किया गया है। ऊपर से नीचे तक बॉडी स्ट्रक्चर भी आप देख सकते हैं। पैर देखिए आप, एक एक उंगलियां, एक एक नाखून आपको स्पष्ट शो हो रहे होंगे। फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर मार्बल है, एकदम सुपर मार्बल है, फिनिशिंग शाइनिंग करता हुआ मार्बल है। तो गाइज, यदि आपको भी ऐसी ही मूर्ति चाहिए मार्बल से बनी हुई गणेश भगवान जी के या फिर किसी भी देवी देवताओं की, तो आप हमसे कॉन्टैक्ट ज़रूर करें मेरे double eight two four zero two six seven one six पर। फ्रेंड्स, एक बार सेवा का मौका अवश्य दें। हमारे यहाँ पर सभी प्रकार के मार्बल में सभी तरह के भगवानों की, देवी देवताओं की मूर्तियाँ बनाई जाती हैं और बिल्कुल रीजनेबल प्राइस पर अवेलेबल भी कराई जाती है। फ्रेंड्स, एक बात और, हमारे यहाँ पर रीपेंट की भी व्यवस्था है। यदि किसी भी मूर्तियों का, किसी भी मंदिरों में स्थापित मूर्तियों का रिपेंट कराना है तो आप हमसे कॉन्टैक्ट ज़रूर करें। एक बार सेवा का मौका अवश्य दें। हमारे यहाँ पर सभी तरह के साइज़ में मूर्तियाँ अवेलेबल हैं। तो आप ऐसी ही सुंदर सुंदर मूर्तियाँ घर पर मंगवाइए और इनकी सेवा भाव कीजिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं और प्रतिमाओं के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे। Thanks for watching.